नमस्कार दोस्तों, आज हम करने वाले chakraasan दोनों तरह से करेंगे। एक बार लेट कर, तो इस तरह से लेट कर दोनों हाथों को बिल्कुल शोल्डर के पास रखेंगे और पूरी इनहेल करते हुए हम ऊपर की तरफ उठेंगे। इस तरह से ये wheelpose भी कहते हैं इसको। इससे पूरी चेस्ट एक्सपेंड होती है और लंग्स को मोर ऑक्सीजन मिलती है, ऑक्सीजन ज़्यादा मिलती है इसमें। और इससे क्या होता है कि आपके जो अस्थमा के पेशेंट्स हैं उनके लिए भी बहुत अच्छा है, स्ट्रेस भी कम होता है और बॉडी को टेंशन में नहीं रहती है। तो glowing skin और shining hairs के लिए भी chakraasan बहुत अच्छा है, क्योंकि इसमें ब्लड सर्कुलेशन अच्छा होता है, ऑक्सीजन मिलती है ज़्यादा, तो उससे जो स्किन है वो भी ग्लो करती है और बालों के लिए भी बहुत अच्छा है, उसमें भी shining आती है। तो आई साइट के लिए भी chakraasan बहुत अच्छा रहता है। और इस तरह से आपको इसे थोड़ी देर रुकेंगे, सांस लेते रहेंगे, 10-15 साँसें आपको इनहेल एक्सहेल यहाँ पर करना है। उसके बाद आप एक पाद chakraasan भी कर सकते हैं, एक पैर उठा के दूसरे पैर भी उठा के, दोनों तरह से। इसमें आगे आपको वेरिएशन करने के लिए इनको ज़्यादा से ज़्यादा आप पैर के पास आएंगे, हाथों को पास लाएंगे, ज़्यादा देर रुकने के लिए आपको कभी एक हाथ को। अब ये हम खड़े होकर chakraasan कर रहे हैं, तो ये ज़्यादा प्रैक्टिस होती है, वही कर पाते हैं। आप स्टार्टिंग में ना करने की कोशिश करें तो इससे बैक बेंडिंग बहुत अच्छी हो जाती है, जिसकी वो ही कर पाता है इसको। तो धीरे धीरे आप अपनी बैक बेंडिंग को बढ़ाएं। बैक बेंडिंग के लिए मैं और एक और वीडियो बनाऊंगी जिसमें कि धीरे धीरे आप अपनी बैक बेंडिंग किस तरह से बढ़ा सकते हैं। तो इसमें हम और देखिए दोनों हाथों को नीचे रख कर और धीरे धीरे हम पैरों को टच करने की कोशिश कर रहे हैं यहाँ पर। तो chakraasan ज़रूर करें आप, उसके बड़े फ़ायदे हैं। फ़ायदे हमने इसमें लिख भी दिए हैं और बोल भी दिए हैं, बहुत अच्छा रहता है ये। तो 10-15 आप इस इनहेल एक्सहेल ज़रूर करें chakraasan के लिए। ओके बाय दोस्तों, वीडियो जैसा लगे तो बताएं।